Hi guys, welcome back to my channel. So आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ बारबी रूम। मैं आज बारबी का रूम बनाने वाली हूँ। I am super duper excited for this video. Also I am little nervous, I don't know क्या कुछ बनने वाला है। लेट्स सी मैं क्या बना रही हूँ। मैं आज की वीडियो में कुछ भी फैंसी चीज़ का यूज़ नहीं करने वाली हूँ। जो जो चीज़ें मेरे पास है मैं उसे यूज़ करके मैं आज का वीडियो बनाने वाली हूँ। So without wasting any moment let's start the video.
So barbie के रूम डेकोर करने के लिए मैं सुपर क्ले का यूज़ करने वाली हूँ। बेस्ट पार्ट ये है कि ये कलरफुल है, we don't need to paint. इसके अंदर आपको तीन टूल्स मिल जाएंगे और इसका जो टेक्सचर है, O M G, I am using this clay for the first time and trust me guys, ये क्ले से मुझे थर्माकोल वाली फीलिंग आ रही है। Anyways,
So now let's start the process. So first मैं यहाँ पे बारबी का रूम बनाऊंगी। तो सबसे पहले मैं लूँगी वाइट सीट। मैं ये दो वाइट सीट को लेके कंबाइन करने वाली हूँ। मैं वाइट शीट में पहले लाइन ड्रॉ कर लूँगी, फिर उसे फोल्ड कर दूंगी। आफ्टर दैट दूसरा वाला वाइट शीट लेके मैं नीचे के लिए मेजरमेंट ले लूँगी, फिर उसे भी कट कर लूँगी। सो पहले वाली वाइट शीट को मैं इक्वली स्क्वायर शेप में डिवाइड कर रही हूँ फोल्ड करके। उसके बाद नीचे वाले लाइन को मैं कट करके कुछ इस तरह पेस्ट कर लूँगी। फिर फिर दूसरे वाले पेपर को यूज़ करके मैं मेजरमेंट ले लूँगी, फिर उसे भी कट कर लेंगे। दोनों पेपर्स को अच्छे से स्टिक करने के बाद बारबी का रूम कुछ इस तरह से बन गया है। सीरियसली गाइस, मैं ऐसा कुछ पहली बार ट्राई करने वाली हूँ, पता नहीं कैसे बनेगा, बट एनीवेज पेपर्स के प्रॉपरली पेस्ट होने के बाद फाइनली टाइम आ चुका है बारबी के रूम के वॉल को कलर करने का। सो ऑफ कोर्स यार, अगर मैं बारबी का बेडरूम बना रही हूँ तो वॉल का कलर तो पिंक ही होगा, इंकी पिंकी पोंकी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे वाइट एक्रिलिक और रेड एक्रिलिक को मिक्स कर लूँगी और वॉल की पेंटिंग स्टार्ट कर दूंगी। Believe me guys, this is so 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 satisfying. Tell me, are you guys loving it? So यहाँ पे मैं डिफरेंट शेड में कलर कर लिया है। पहले वाले को मैंने डार्क पिंक रखा है और नीचे वाले बॉर्डर को मैंने लाइट पिंक रखा है। This pink colour is looking super pretty. Anyway, इसे जल्दी से हमें फिनिश करना होगा। मुझे रूम को कस्टमाइज करना बहुत पसंद है। आप लोगों में से किस किस को पसंद है कमेंट में ज़रूर बताना। ये कलर करने के बाद this is what it's look like. मुझे ये कलर बहुत ही ज़्यादा क्यूट और प्रिटी लग रहा है। So now moving to the next part, clay को यूज़ करके मैं बेड बनाना स्टार्ट कर दूंगी। Believe me, this clay, O M G, this is super duper soft. So यहाँ पे मैं बेड बनाने की प्रोसेस स्टार्ट कर चुकी हूँ। हमारे Barbie doll का बेडरूम बना रही हैं यार, बेड तो रखना पड़ेगा ही, वरना वो आराम कहाँ पे करेगी। सो, यहाँ पे मैं बारबी के बेड भी पिंक बनाने वाली हूँ। फिर मैं व्हाइट क्ले को यूज़ करके बारबी का बेडशीट बना बनाना स्टार्ट कर दूंगी। आफ्टर दैट बेड में थोड़ा डिटेलिंग के लिए ये चेन लगा दूंगी ग्लू की हेल्प से। लुक एट दिस गाइस, ये बेड कितना प्रिटी लग रहा है। आई विश मेरे पास भी ऐसा ही बेड होता। सो नेक्स्ट यहाँ पे मैं जो फर वाला किचन को मैंने कट किया है उसके अंदर से जो कर्टन निकला है उसको मैं नीचे बिछा दूंगी। उसके बाद मैं यहाँ पे पेपर को ओवल शेप में कट करके ये जो फर को कट करके मैं स्टिक कर दूंगी। इसमें मैं ढेर सारे डिटेलिंग ऐड करने वाली हूँ। यहाँ पे मैं बारबी का मेट बनाऊंगी। O M G, just look at this.
फिर मैं यहाँ पे बारबी के लिए लैंप बनाऊँगी। I know ये थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, पर चलेगा यार, ये स्टाइल है। ओ एम जी गाइस अभी से ये कितना प्रिटी लग रहा है। I am not sure ये वीडियो में कैसा लगेगा, पर रियल में बहुत ही प्रिटी लग रहा है। बिलीव मी बारबी का रूम है तो ओबियसली यहाँ पे सब कुछ वाइट और पिंक से ही होगा। एनी anyway, ये सब होने के बाद मैं थोड़ा थोड़ा डिटेलिंग और ऐड करती जाऊँगी। एनीवेज ये सब होने के बाद में मुझे ये स्टिकर मिला जो कि मेरे पास बहुत ही पहले से ही पड़ा हुआ था। उसको यूज़ करके मैं बारबी की वाल को थोड़ा और डेकोरेट कर लूँगी। तो अब मैं यहाँ पे वाइट पेपर को कट करके बॉर्डर जैसा कुछ बना रही हूँ। वैसे मुझे आर्किटेक्चर जैसी फीलिंग आ रही है। मैं फ़र्स्ट टाइम ऐसा कुछ कर रही हूँ अपनी ज़िंदगी में पहली बार। I don't know ये कैसा बनेगा या आप लोगों को कैसा लग रहा है। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इतने छोटू से घर के लिए मुझे छोटू सा बारबी तो नहीं मिला, सो यहाँ पे मैं की चेन के बारबी को यूज़ कर लूँगी। यार ये बारबी का नेक मुझे कुछ खाली लग रहा था तो मैंने सोचा क्यों ना इसे एक नेकलेस पहनाया जाए।